कवि इस पाठ के माध्यम से ये बताना चाहते हैं कि आर्थिक तंगी के कारण बच्चों को मजदूरी करनी पड़ती है। उन्हें सर्दी के समय सवेरे कोहरे में ही काम पर जाना पड़ता है। उनके सामने कौन सी समस्या है, केवल इतना सोचना और कहना ही पर्याप्त नहीं है, ना ही कोई भयंकर बात है। बच्चों, आज हम जानेंगे क्लास नाइन से हिंदी का चैप्टर सेवेंटीन, जो एक कविता का सारांश है, जिसका शीर्षक है बच्चे काम पर जा रहे हैं, जिसके राइटर हैं राजेश जोशी जी। बच्चों, अब हम लेखक का जीवन परिचय के बारे में जानेंगे। श्री राजेश जोशी का जन्म सन 1946 में मध्य प्रदेश के नरसिंहगढ़ जिले में हुआ। उन्होंने शिक्षा पूरी करने के बाद पत्रकारिता शुरू की और कुछ सालों तक अध्यापन किया। राजेश जोशी ने कविताओं के अलावा कहानियाँ, नाटक, लेख और टिप्पणियाँ भी लिखी। साथ ही उन्होंने कुछ नाट्य रूपांतर भी किए हैं। कुछ लघु फिल्मों के लिए पटकथा लेखन का कार्य भी किया। उन्होंने भर्तृहरि की कविताओं की अनुरचना, भूमि का कल्पतरु ये भी एवं माइकोवस्की की कविताओं का अनुवाद पतलून पहना बादल नाम से किया है। कई भारतीय भाषाओं के साथ साथ अंग्रेजी, रूसी और जर्मन में भी राजेश जी की कविताओं के अनुवाद प्रकाशित हुए हैं। श्री राजेश जोशी के प्रमुख काव्य संग्रह हैं एक दिन बोलेंगे पेड़, मिट्टी का चेहरा, नेपथ्य में हंसी और दो पंक्तियों के बीच। उन्हें अनेक पुरस्कारों से सम्मानित भी किया गया है। उन्हें माखनलाल चतुर्वेदी पुरस्कार, मध्य प्रदेश शासन का शिखर सम्मान और साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। श्री राजेश जोशी की कविताएं गहरे सामाजिक अभिप्राय वाली होती हैं। वे जीवन के संकट में भी गहरी आस्था को उभारती हैं। उनकी कविताओं में स्थानीय बोली बानी, मिजाज और मौसम सब कुछ व्याप्त है। उनकी काव्य लोक में आत्मीयता और लयात्मकता है तथा मनुष्यता को बचाए रखने का एक निरंतर संघर्ष भी। दुनिया के नष्ट होने का खतरा राजेश जोशी को जितना प्रबल दिखाई देता है, उतना ही वे जीवन की संभावनाओं की खोज के लिए बेचैन दिखाई देते हैं। अब हम पाठ प्रवेश करेंगे। प्रस्तुत कविता में बच्चों से बचपन छीन लिए जाने की पीड़ा व्यक्त हुई है। कवि ने उस सामाजिक आर्थिक विडंबना की ओर इशारा किया है जिसमें कुछ बच्चे खेल, शिक्षा और जीवन की उमंग से वंचित हैं।
लेखक ने इस कविता के माध्यम से बच्चों के बचपन छीन जाने की पीड़ा व्यक्त की है। कवि ने उस सामाजिक आर्थिक विडंबना की ओर इशारा किया है जिसमें कुछ बच्चे खेल, शिक्षा और जीवन की उमंग से वंचित हैं। कवि कहते हैं कि बच्चों का काम पर जाना आज के ज़माने में बड़ी भयानक बात है। कवि कहते हैं यह उनके खेलने कूदने और पढ़ने लिखने के दिन है, फिर भी वे काम करने को मजबूर हैं। उनके विकास के लिए सभी चीज़ों के रहते हुए भी उनका काम पर जाना कितनी भयानक बात है। अपनी कविता के माध्यम से वो समाज को जागृत करना चाहते हैं ताकि बच्चों के बचपन को काम की भट्टी में झोंकने से रोका जा सके। बस सोचना यह है कि बच्चे काम पर क्यों जाते हैं, किंतु इस प्रश्न का उत्तर भी समाज के पास नहीं है। बहुत बुरी बात है कि बच्चों को खेलने खाने तथा मौज मस्ती के समय मजदूरी करनी पड़ती है। कभी पूछते हैं कि उनके हाथों के खिलौने किसने छीन लिए? क्या उनकी रंग बिरंगी किताबें काले पहाड़ के नीचे दब गई है? उनके लिए बना मदरसा क्या किसी भूकंप में ढह गया जो वे पढ़ने नहीं जाते? क्या खेलने के स्थान, बाग बगीचे, आंगन आदि सभी खत्म हो गए जो उन्हें खेलने को नहीं मिलता? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। सब कुछ मौजूद है, किंतु फिर भी अनेक बच्चे सड़कों पर मजदूरी करने जाते हैं। यही आश्चर्य है, यही विडंबना है। कवि कहना चाहते हैं कि सभी लोग मिलकर ऐसा कुछ महान कार्य करें जिससे गरीब बच्चे भी पढ़ लिख सके, ताकि उनका भविष्य सुधरे और वे भी खुश हो। तो अब हम इस पाठ के कुछ परीक्षा उपयोगी प्रश्नों के उत्तर जानेंगे। पहला प्रश्न है, कविता की पहली दो पंक्तियों को पढ़ने तथा विचार करने से आपके मन मस्तिष्क में जो चित्र उभरता है उसे लिखकर व्यक्त कीजिए। उत्तर है, कविता की पहली दो पंक्तियों को पढ़ने तथा विचार करने से बाल मजदूरी का चित्र उभरता है। बच्चों के प्रति चिंता और करुणा का भाव उमड़ता है। छोटी सी उम्र में ही उन्हें अपना और परिवार का पेट भरने के लिए ना चाहते हुए भी इन बच्चों को इतना ठंड में सुबह सुबह उठकर काम पर जाना पड़ रहा है। सेकंड क्वेश्चन है, कवि का मानना है कि बच्चों के काम पर जाने की भयानक बात को विवरण की तरह ना लिखकर सवाल के रूप में पूछा जाना चाहिए कि काम पर क्यों जा रहे हैं बच्चे। कवि की दृष्टि में उसे प्रश्न के रूप में क्यों पूछा जाना चाहिए? आंसर है, बच्चों के इस स्थिति का जिम्मेदार समाज है। कवि द्वारा विवरण मात्र देकर उनकी जरूरी आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं की जा सकती। इसके लिए समाज की इस समस्या से जागरूक करने के लिए तथा ठोस समाधान ढूंढने के लिए बात को प्रश्न रूप में ही पूछा जाना उचित होगा। लोगों को बैठ विमर्श कर इस समस्या का उचित समाधान करना होगा। थर्ड प्रश्न है, सुविधा और मनोरंजन के उपकरणों से बच्चे वंचित क्यों हैं?
आंसर है, सुविधा और मनोरंजन के उपकरणों से बच्चों के वंचित रहने का मुख्य कारण सामाजिक व्यवस्था और आर्थिक मजबूरी है। समाज के गरीब तबके के बच्चों को न चाहते हुए भी अपने माता-पिता का हाथ बटाना पड़ता है। जहाँ जीविका के लिए इतनी मेहनत करनी पड़े, तब सुख सुविधाओं की कल्पना करना असंभव सा लगता है। फोर्थ क्वेश्चन है, दिन प्रतिदिन के जीवन में हर कोई बच्चों को काम पर जाते देख रहा है, फिर भी किसी को कुछ अटपटा नहीं लगता। इस उदासीनता के क्या कारण हो सकते हैं? आंसर है, इस उदासीनता के कई कारण हैं। लोग आत्मकेंद्रित होने के साथ संवेदनहीन भी हो रहे हैं। उन्हें सिर्फ अपने काम से मतलब होता है, दूसरों के कष्टों को वे जानने समझने का प्रयास नहीं करते। कई लोगों में जागरूकता की भी कमी है। उन्हें ये भी नहीं पता कि पढ़ाई हर बच्चे का मौलिक अधिकार है। वे सिर्फ ईश्वर और बच्चों के भाग्य को दोष देते हैं। प्रश्न है, बच्चों को काम पर जाना धरती के एक बड़े हादसे के समान क्यों है? आंसर है, बच्चे इस देश का भविष्य हैं। यदि बच्चे पढ़ लिख नहीं पाते तब हमारे देश की आने वाली पीढ़ी भी पिछड़ी होगी। देश का भविष्य अंधकारपूर्ण होगा। उन्हें उनके बचपन से वंचित रखना अपराध तथा अमानवीय कर्म है। इसलिए बच्चों का काम पर जाना धरती के एक बड़े हादसे के समान है। क्वेश्चन है, आपके विचार से बच्चों को काम पर क्यों नहीं भेजा जाना चाहिए? उन्हें क्या करने के मौके मिलने चाहिए? आंसर है, मेरे विचार से बच्चों को काम पर बिल्कुल नहीं भेजा जाना चाहिए। कारण बच्चों की उम्र कच्ची होती है, उनके मन भावुक हैं। बचपन खेलने, खाने और सीखने की उम्र होती है। उन्हें पर्याप्त कोमलता और संरक्षण की आवश्यकता होती है। बच्चों को काम पर भेजना उनके बचपन को छीनना है। इसके चलते वे खेल, शिक्षा और जीवन की उमंग से वंचित रह जाते हैं। उससे उनका शोषण होता है। इसलिए बचपन में सभी को पढ़ने, खेलने, कूदने का अवसर मिलने के साथ-साथ अन्य सुविधाएं भी समान रूप में उपलब्ध होनी चाहिए। बच्चों, अब हम कुछ कठिन शब्दों के अर्थ जान लेंगे। जैसे भयानक मतलब डरावनी, विवरण मतलब ब्यौरा वर्णन, अंतरिक्ष मतलब आकाश, दीमक मतलब एक कीड़ा जो लकड़ी को खा जाता है, भूकंप मतलब भूचाल, मदरसा मतलब स्कूल, एकाएक मतलब अचानक, हस्ब मामूल मतलब यथावत पहले के जैसी। बच्चों, अगर आप हमारे चैनल से नए जुड़ रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब और बेल आइकन बटन पर दबाना नहीं भूलिएगा, जिससे हमारे चैनल के नए नए नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और इसे अपने दोस्तों के पास शेयर करना भी नहीं भूलिएगा और लाइक के बटन पर प्रेस करना और कमेंट्स करना भी नहीं भूलिएगा।